सो, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग ठीक होंगे। सो गाइस आज हमारे पास जो बाइक है वो है hornet 2.0 और आज हम कंप्लीटली इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि ये बाइक आपको परचेस करनी चाहिए या नहीं परचेस करनी चाहिए। हालांकि मेरे पास एक कमेंट आया हुआ था, उस कमेंट में ये था कि मुझे एन एस फोर हंड्रेड लेनी चाहिए या मुझे hornet 2.0 लेनी चाहिए। सो टेंशन की कोई बात नहीं है, आपके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारे प्रॉब्लम मैं सॉल्व कर दूंगा। यहाँ पे इस बाइक में जितना कुछ भी है वो सब मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूँ। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है युवराज और स्वागत है आपका हमारे चैनल shubh bikers पर। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को Subscribe जरूर कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंच सके। अगर आप hornet का ये सेगमेंट 2.0 अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो आप BHILWARA में KANCHAN HONDA पे आ सकते हैं। KANCHAN HONDA AJMER CHORAHA के पास आपको देखने को मिल जाएगा। स्क्रीन पे आपको नंबर शो हो रहा होगा, आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस बाइक से रिलेटेड या Honda के किसी भी सेगमेंट से रिलेटेड आपको कोई भी क्यूरी हो या आपका कोई भी क्वेश्चन हो, आप यहाँ पे कांटेक्ट करें, बेशक आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो सब सॉल्व कर दी जाएगी। सो अब मैं वीडियो को शुरू करता हूँ और आपको हर एक चीज़ बता देता हूँ। सो, सबसे पहले स्टार्ट कर लेता हूं मैं फ्रंट लुक के बारे में कि इसका फ्रंट लुक आपको कैसा देखने को मिल जाता है। फ्रंट लुक में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको बहुत ही प्यारा LED setup देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे पास लाइट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। लो बीम हाई बीम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इंडिकेटर्स की अगर बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स में हज़ार लाइट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। LED लाइट काफ़ी ही प्रीमियम आपको यहाँ पे LED लाइट्स देखने को मिल जाती है। ये जो LED है ये आपको यहाँ पे इस फाइबर के पार्ट के ऊपर देखने को मिलेगी, लेकिन LED का जो सेगमेंट है वो आपको काफ़ी ही बेस्ट देखने को मिल जाता है। अगर मैं NS की बात करता हूँ तो NS का LED भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा, बेस्ट देखने को मिलेगा, लेकिन उससे भी प्यारा आपको यहाँ पे hornet में देखने को मिल जाता है। mileage दोनों का ही सेम रहने वाला है, लेकिन वो 400 cc में है तो वहाँ पे आपको हल्का सा कम देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करता हूँ तो LED setup आपको यहाँ पे आगे की तरफ देखने को मिल जाएगा। आगे आपको कंप्लीटली फ्रंट यहाँ पे आपको फाइबर का ही देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपको फाइबर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो DRL लाइट काफ़ी प्रीमियम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। लो बीम हाई बीम में आप यहाँ पे देखोगे तो आपको कुछ ऐसा सेगमेंट देखने को मिल जाएगा। बात करूं यहाँ पे आगे की तरफ आपसे, इसका टायर सेक्शन आपको कैसा देखने को मिलेगा, साथ ही टेलीस्कोपिक जो सस्पेंशन आपको देखने को मिल रहा है अपसाइड डाउन फ्रॉक के साथ में, वो आपको कैसा देखने को मिलता है। सो हर एक चीज़ अब मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। सो टायर की अगर बात करता हूँ, यहाँ टायर साइज आपको कैसा देखने को मिलेगा तो यहाँ पे सबसे पहले आप ध्यान दें, MRF कंपनी का आपको यहाँ पे टायर देखने को मिल रहा है। एक सौ दस oblique seventy का आपको यहाँ टायर देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे 17 इंच का टायर देखने को मिलता है। सो, यहाँ पे आगे की तरफ भी आपको डिस्क देखने को मिल जाएगी और पीछे भी आपको डिस्क देखने को मिल जाएगी। हालांकि यहाँ पे सिर्फ एबीएस ही मेंशन किया हुआ है, एबीएस का स्टिकर है, लेकिन ये आपको ड्यूअल चैनल एबीएस में देखने को मिल जाती है। एक शोरूम प्राइस की अगर बात करता हूँ तो एक लाख उनचालीस हज़ार अप्रोक्स आपको यहाँ पे इस बाइक की एक शोरूम प्राइस देखने को मिल जाएगी। ऑन रोड प्राइस हो सकता है कि हर एक स्टेट का अलग अलग हो, तो एक बार आप मालूम कर लेना। लेकिन अगर आप राजस्थान में हैं और अगर आप BHILWARA में हैं या राजस्थान के किसी भी कोने से आप ये वीडियो देख रहे हैं तो एक बार वहाँ पे आप मालूम करें, और अगर आप ये बाइक परचेस करना चाहते हैं तो आप KANCHAN HONDA पे आ सकते हैं। अगर यहाँ बात करता हूँ आपसे तो रिफ्लेक्टर आपको यहाँ शो हो जाएगा, डिस्क 300 सौ एम एम की डिस्क देखने को मिलेगी, काफ़ी प्रीमियम आपको यहाँ पे डिस्क देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको टू पिस्टन कैलिपर भी शो होने वाला है। साथ ही अगर बात करता हूँ मडगार्ड की तो काफ़ी प्रीमियम आपको यहाँ मडगार्ड देखने को मिलेगा। हाई हालांकि क्वालिटी आपको दोनों में ही फाइबर देखने को मिलती है, लेकिन इसका जो फाइबर है वो एनएस से बेस्ट आपको देखने को मिल जाता है। छोटा सा फाइबर है, अच्छा फाइबर है, कोई प्रॉब्लम आपको यहाँ नहीं आने वाली है। और बात करता हूँ टायर की तो ट्यूबलेस टायर आपको यहाँ पे शो होने वाला है एमआरएफ कंपनी का। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे आपको शोवा का सस्पेंशन देखने को मिलेगा। सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है वो ये है कि यहाँ पे आपको शोवा का सस्पेंशन देखने को मिलता है, जो कि आपको रॉयल इनफील्ड में शो होने वाला है। जो सस्पेंशन रॉयल इनफील्ड में है वही सस्पेंशन आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। अपसाइड डाउन फोक के साथ यहाँ पे आपको ये सस्पेंशन देखने को मिलने वाला है और गोल्डन कलर का ये सस्पेंशन काफ़ी ही बेस्ट लगता है। आगे बात करूँ आपसे यहाँ पे आपको और क्या-क्या देखने को मिल जाएगा, तो नंबर प्लेट जो रहेगी वो आप यहाँ पे लगा दोगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। सो नेक्स्ट यहाँ पे अब मैं आपसे बात कर लेता हूँ कि इस बाइक का इंजन आपको कैसा देखने को मिल जाता है। एक बार मैं आपसे इंजन के बारे में बात कर लेता हूँ। 200 सीसी का सेगमेंट आपको देखने को मिलेगा, लेकिन अगर मैं इंजन की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 184 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पे आपसे अगर मैं इंजन के बारे में बात करता हूं तो 184 सीसी का इंजन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। हालांकि 200 बताया गया है कि 200 सीसी की बाइक है, लेकिन 200 सीसी ना होकर के आपको यहाँ पे 184 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम बीएचपी की अगर आपसे बात करता हूं तो यहाँ पे आपको 17.26 आपको ये बाइक आसानी से रिड्यूस करके दे देगी। और अगर मैं आपसे मैक्सिमम टॉर्क की बात करता हूं तो 15.9 एनएम का टॉर्क आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। वेट काफ़ी ही कम है, 150 किलो की बाइक है, हालांकि 150 से भी कम 142 या 149 केजी की आपको ये बाइक देखने को मिल जाती है। सो, यहाँ पे अब मैं आपसे पीछे के टायर के बारे में बात कर लेता हूँ कि पीछे का टायर आपको कैसा देखने को मिलेगा। सिंगल पिस्टन कैलिपर आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, पीछे आपको डिस्क देखने को मिल जाएगी, अलॉय व्हील्स आपको यहाँ पे शो हो रहे हैं। और साथ ही अगर बात करता हूँ कि ये आपको कैसा देखने को मिलेगा तो पीछे का टायर जो है वो आपको काफ़ी ही वाइड देखने को मिल रहा है। एमआरएफ कंपनी का ही आपको यहाँ पे टायर देखने को मिल रहा है और यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि 140 ऑब्लिक 70 ये भी आपको 17 इंच का टायर देखने को मिलेगा, लेकिन पीछे का जो टायर है वो आपको 140 ऑब्लिक 70 का देखने को मिल रहा है, इसीलिए ये जो है इसकी चौड़ाई आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाती है। यहाँ पे अगर आपसे बात करता हूँ कि पीछे जो आप सस्पेंशन देख रहे हो मोनोशॉक का सस्पेंशन देखने को मिलेगा, सिंगल सस्पेंशन ही आपको देखने को मिलता है और ये आपको फाइव स्टेप एडजस्टेबल सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा यहाँ पे है कि सिंगल एक तो आपको यहाँ पे सस्पेंशन देखने को मिल रहा है, प्लस यहाँ पे आपको इंजन जो है वो 184 सीसी का देखने को मिल रहा है। mileage काफ़ी प्रीमियम ये बाइक आपको निकाल के दे देती है। साइड पोस्चर की अगर बात करता हूँ तो आप इसका साइड से लुक देख सकते हैं। यहाँ पे आपको होंड यहाँ पे आपको थ्री में Honda की बेचिंग देखने को मिल जाएगी। आगे की तरफ इसका निकला हुआ मुंह देखने को मिल जाएगा। hornet की काफ़ी अच्छा और काफ़ी प्यारा आपको यहाँ पे hornet भी लिखा हुआ मिल रहा है। और यहाँ पे ये जो सीट आप देख रहे हो ये आपको स्प्लिट सीट देखने को मिलती है। साड़ी गार्ड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। साइड स्टैंड मेन स्टैंड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बात करूँ अगर आपसे यहाँ पे कि इसके जो फुट रेस्ट है, फुट रेस्ट की जो क्वालिटी है वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी और ये आपको मेटेलिक में शो होने वाली है। यहाँ पे सारी गार्ड भी आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे सारी गार्ड देखने को मिलता है। स्प्लिट सीट है, सिंगल सीट आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेगी, स्प्लिट सीट ही शो होने वाली है। इस तरफ Honda यहाँ पे आपको देख दिख जाएगा, काफ़ी ही मस्क्यूलर और काफ़ी ही बेहतरीन आपको यहाँ पे फ्यूल टैंक देखने को मिल रहा है। सो, यहाँ पे बात करूँ यहाँ से फ्यूल टैंक के बारे में तो यहाँ पे आपको 12 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा। ई ट्वेंटी को ये सपोर्ट करता है और काफ़ी ही वाइड आपको यहाँ पे इसका फ्यूल टैंक देखने को मिल रहा है। साथ ही अगर बात करता हूँ तो चाबी लगाने की जो इसकी जो जगह है वो भी आपको यूनिक देखने को मिलेगी। कई जगहों पे यहाँ पे लगाना होता है, लेकिन यहाँ पे आपको इस जगह पे लगाना होगा, देन इग्निशन ऑन करना होगा। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करूँ तो यहाँ पे आपको एफ आई का फुल सपोर्ट देखने को मिल रहा है। 790 एम एम की सीट हाइट देखने को मिल रही है और mileage की अगर बात करता हूँ तो लगभग 40 से 45 का mileage ये बाइक आपको निकाल के दे देगी। यहाँ पे आपको दो शेड देखने को मिल जाएंगे, एक आपको यहाँ पे मैट ग्रे देखने को मिल रहा है और साथ ही एक ब्लैक कलर देखने को मिल रहा है। आगे काफ़ी ही प्यारे आपको यहाँ पे गोल्डन कलर के फ्रॉक्स देखने को मिल रहे हैं जो कि आपको अपसाइड डाउन में देखने को मिल जाते हैं। एयर कूल्ड आपको यहाँ पे ये देखने को मिल जाएगा कि इसका जो इंजन है वो आपको एयर कूल्ड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आपसे पीछे की तरफ बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको काफ़ी ही प्रीमियम, काफ़ी ही वाइड आपको यहाँ पे गैब्रियल देखने को मिल रहा है। साथ ही आपको यहाँ पे एक्स लग रहा होगा बना हुआ, हालांकि ये एक्स है या एच है उसके बारे में हम बाद में डिस्कशन करेंगे, लेकिन टेल लैम्प भी इसका काफ़ी प्रीमियम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हो कि हज़ार लाइट का सपोर्ट आपको इस बाइक में देखने को मिल रहा है। यहाँ पे रिफ्लेक्टर नीचे की तरफ देखने को मिलेगा, नंबर प्लेट जो रहेगी वो आप यहाँ लगा दोगे और नीचे की तरफ इस बाइक में आपको हेलोजन नहीं LED setup देखने को मिल जाता है। फाइबर की क्वालिटी काफ़ी ही अच्छी यहाँ पे फाइबर की क्वालिटी देखने को मिल रही है और यहाँ पे ग्राफिक्स बने हुए हैं, हालांकि डॉट डॉट शेड शेड में यहाँ पे ग्राफिक बने हुए हैं, काफ़ी ही अच्छे यहाँ पे ये ग्राफिक भी लग रहे हैं। सो, एक बार मैं आपको इस बाइक का एग्जॉस्ट भी सुना देता हूँ, साथ ही कि एक बार आप इसका एग्जॉस्ट सुन लें कैसा है। साइलेंसर काफ़ी छोटा आपको यहाँ साइलेंसर देखने को मिल जाएगा, आगे आपको समगार्ड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। चलिए तो एग्जॉस्ट सुन लेते हैं।
सो, ये इंजन का साउंड था। इंजन का साउंड काफ़ी क्लियर आया है, काफ़ी बेस्ट यहाँ पे जो है इस बाइक का एग्जो साउंड मुझे लगा है। सो कमेंट सेक्शन में एक बार आप मुझे ज़रूर बताएं कि इसका एग्जो साउंड आपको कैसा लगता है। चलिए तो हैंडलिंग पे आ जाते हैं। काफ़ी ही स्मूथ और काफ़ी ही बेस्ट मुझे यहाँ पे इसकी हैंडलिंग लगी है। इस बाइक को मैं एक बार खड़ा कर देता हूँ, ठीक है। तो ऐसी है ये बाइक। यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट का बटन देखने को मिल जाएगा, किल स्विच आपको यहाँ देखने को मिलेगा, हज़ार लाइट का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। साथ ही स्टार्ट करने के लिए पावर स्टार्ट का जो बटन है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। किक इस बाइक में अवेलेबल नहीं है, इस बाइक में आपको किक देखने को नहीं मिलेगी। इस तरफ आपको पास लाइट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, साथ ही लो बीम हाई बीम के लिए आपको यहाँ देखने को मिलेगा। टर्न इंडिकेटर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं और हॉर्न बटन आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। हॉर्न एक बार सुन लेते हैं कैसा है। काफ़ी ही लाइट और काफ़ी ही अच्छा यहाँ पे इसका हॉर्न आया है निकल के। हैंडलिंग काफ़ी ही मजबूत है, काफ़ी ही अच्छी आपको यहाँ पे हैंडलिंग देखने को मिलेगी। यहाँ पे ये बाइक है ई ट्वेंटी को सपोर्ट करती है। यहाँ पे इग्निशन लगाने के लिए जो जगह है वो आपको ऐसी देखने को मिलेगी। इस बाइक की चाबी आपको नॉर्मल ही देखने को मिलती है। चाबी को वापस से उसकी जगह पे लगा देते हैं और एक बार हम आ जाते हैं यहाँ पे मेन इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे। काफ़ी ही छोटा, काफ़ी ही बेस्ट यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। यहाँ पे आप देखोगे तो LED setup आपको पूरा देखने को मिलेगा। हज़ार लाइट और इंडिकेटर्स के लिए ये आपको यहाँ पे नेविगेट करता रहेगा। साइड स्टैंड का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। जैसे ही मैं साइड स्टैंड ऊपर करूँगा ये ऑप्शन यहाँ से हट जाएगा। जैसे ही मैं वापस साइड स्टैंड लगाऊंगा तो ये ऑप्शन वापस यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे ABS का option, low beam, high beam, सब कुछ आपको यहाँ पे, न्यूट्रल बटन सब कुछ आपको यहाँ पे शो हो रहा है। ऊपर की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पे आपको आरपीएम शो हो जाएगा। एक बार बंद करके मैं वापस चालू करूँगा तो आप ये देखिए ऊपर की तरफ आपको आरपीएम शो हो रहा है। स्पीड आपको यहाँ पे शो होती जाएगी। गियर के ऑप्शंस आपको यहाँ पे शो होंगे। फ्यूल के लिए आपको यहाँ इंजेक्ट करेगा। टाइम और यहाँ पे आपको ट्रिप वगैरह के ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जैसे ही आप यहाँ पे देखोगे तो ये देखिए बैटरी के लिए आपको यहाँ शो होगा, ठीक है। यहाँ पे दो किलोमीटर ये बाइक टोटल चली है और ट्रिप ए और ट्रिप बी में चार सौ चार सौ मीटर की मतलब दौड़ इसने की है। बारह वोल्ट की बैटरी है I hope, और यहाँ पे ग्यारह पॉइंट सात वोल्ट मुझे शो हो रहा है। इसका मतलब बैटरी अभी सही है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो ये यहाँ पे इस बाइक का इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर था जो कि एनएस के मुकाबले कम है। अब गाइज एनएस के मुकाबले कम इसलिए है because उसका भी एक रीज़न है कि एन एस फोर हंड्रेड को रिसेंटली ही लॉन्च किया है और यहाँ पे अगर मैं आपसे बात करता हूँ कि ये जो बाइक है जो कि आप देख रहे हो hornet 2.0, ये थोड़ी सी पुरानी हो जाती है एन एस फोर हंड्रेड के मुकाबले, लेकिन अगर आपको mileage चाहिए तो आप ये बाइक परचेस कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा कि वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं हुआ हो, वीडियो छोटा ही बना हो, बिकॉज इसमें जितना कुछ भी था वो सब मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। ए से लेके जेड तक 200 सीसी का सेगमेंट है, एक सौ चौरासी सीसी का ही आपको देखने को मिलेगा। मैक्सिमम बी एच पी की अगर बात करता हूँ तो 17 बी एच पी आपको देखने को मिल जाएगी, 15 एन एम का आपको टॉर्क देखने को मिल जाता है। सीट हाइट आपको 790 की सीट हाइट देखने को मिल जाएगी। ग्राउंड क्लियरेंस 180 एम एम का देखने को मिलेगा। आगे और पीछे आपको डिस्क देखने को मिल जाती है। काफ़ी प्रीमियम आपको यहाँ पे एलसीडी इसका सेटअप देखने को मिल जाएगा। एवरीथिंग जितना भी था वो सब मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। हालांकि वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को Subscribe जरूर कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंच सके। Thank you so much.